बारिश के मौसम में अक्सर कुछ चटपटा खाने का मन करता है, जब घर में बैठे रहते हैं तो। तो चटपटा खाने का जब भी मन करे तो ये ज़रूर से बना के ट्राई कीजिएगा। बिल्कुल इजी है और बहुत ही आसानी से बनता भी है और बहुत ही चटपटा टेस्टी है, तो ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। देखिए अंत तक वीडियो और बनाइए, एंजॉय कीजिए बारिश में। अगर video pasand aa jaye तो एक like और चैनल को subscribe ज़रूर से कर दीजिएगा फ्रेंड्स। बहुत ही आसानी से बनने वाला ये recipe है, बनाइए, एंजॉय कीजिए। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चढ़ाए हैं गैस पे एक पैन। गैस को ऑन कर लिए हैं और इसमें डाल दिए हैं तेल। तो तेल हम सरसों का इस्तेमाल कर रहे हैं। सरसों का तेल में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, तो हो सके तो सरसों का तेल ही इस्तेमाल करें। साथ ही डाल लिए हैं आधी चम्मच जीरा और एक चौथाई चम्मच हमने डाले हैं राई। दोनों चीज़ के बढ़िया से हम पहले चटकने देंगे और इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हींग। इस बारिश के मौसम है ना, तो डाइजेशन के लिए कुछ ना कुछ तो चाहिए, तो इसलिए हींग डाल लेते हैं। तो इससे हमारा पाचन शक्ति मजबूत रहता, मतलब अच्छा रहता है। साथ ही डाल लिए हैं तीखी के लिए हरी मिर्च, आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। पाँच से छः कड़ी पत्ता डाल लिए हैं। कड़ी पत्ता का फ्लेवर इसमें बहुत ही अच्छा आता है, तो हो तो ज़रूर से डाल लीजिएगा। तो चलिए अब इसे हम बढ़िया से थोड़ी देर के लिए भून लिए हैं। तो अब इसमें डाल देंगे प्याज। तो प्याज एक मीडियम साइज़ का प्याज हमने लिए हैं, जिसे हम बारीक काट लिए हैं। और इसे ज़्यादा नहीं जलाना है, बस हल्का सा सौटे करना है, ताकि इसका क्रंच ना, जब हम मसाले बनाएं तो उसका क्रंच खाते समय बहुत ही अच्छा आता है, तो इसलिए ज़्यादा ना जलाए, हल्का सा सौटे कर लिए हैं। अब इसमें डालेंगे कुछ थोड़ी सी बेसिक सी मसाले, जो कि इसमें डाल रही हैं। कलर के लिए थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाले हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है। अब डाल लेंगे थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर, थोड़ी सी भुनी हुई जीरा पाउडर डाले हैं और तीखापन के लिए थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर डाले हैं। जैसे हम हरी मिर्च डाल चुके हैं तो तीखा कम कम खाते हैं, तो लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं, आप स्किप कर सकते हैं। साथ ही डालिए थोड़ी सी हम गरम मसाला। सारे चीज़ को बढ़िया से मिक्स कर लिए हैं। डाल लेंगे हम आलू। तो आलू को हम बॉईल कर लिए हैं और इसे छिलका हटाकर हाथों से मैश करके डाल लिए हैं। तो चलिए डाल लिए हैं। अब इसे बढ़िया से हम भून लेंगे। पहले इसे हम ग्रेट करके नहीं डाले हैं, आप चाहे तो डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह से क्या होता है ना, बढ़िया से हमारा आलू भून जाता है और बाद में हम इसे मसलते हुए चलाएंगे तो ये बढ़िया से मिक्स हो जाएगा। साथ ही डाल लिए स्वाद के अनुसार नमक और सारे चीज़ को बढ़िया से हम भूनते हुए और इसे मसलते जाएंगे, ताकि आलू का जो गुलठियाँ हैं वो भी मैश होगा और हमारा ये मसाला भी भून जाएगा। तो देखिए भून गए हैं मसाले। तो अब इसमें लास्ट में डाल दिए हम पाव भाजी मसाला। इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, बहुत ही बेस्ट बनकर तैयार होता है फ्रेंड, ट्राई कीजिएगा। पाव भाजी मसाला डाल देने से थोड़ी सी बहुत ही चटपटा फ्लेवर आ जाता है।
अब तो हो गया है, तो अब इसमें डाल देंगे लास्ट में बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अगर हरा धनिया पहले डाल देंगे तो पत्ती जो धनिया के पत्ते हैं ना वो काला पड़ जाता है, तो लास्ट में डालने से ना इसका लुक बहुत ही अच्छा आता है, टेस्ट भी अच्छा आता है। तो देख सकते हैं देखने में कितना मस्त लग रहा है। तो गैस को फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और इसे हम रख देंगे साइड में ठंडा होने के लिए। तब तक हम ले लिए हैं ब्रेड के स्लाइस, ये दस स्लाइस लिए हैं। आप जितना बनाएंगे, जैसे पाँच बनाना है दस लीजिए, चार बनाना है आठ लीजिए, इसी तरह से ले लीजिए। अब इसे क्या करेंगे, एक धार वाले इस तरह से बर्तन ले लेंगे। आप चाहे तो कटोरी, गिलास, प्लेट जो भी है धारदार उसे ले लीजिए और इस तरह से हम कट कर लेंगे। और बड़ा बनाना चाहते हैं तो थोड़ी सी बड़ी साइज भी ले सकते हैं, कुछ कटोरे या प्लेट है तो उससे भी कट कर सकते हैं। तो देखिए अब इसे हम क्या करेंगे, साइड वाला जो हमारा एज बच गया है उससे हम ब्रेड क्रम्स तैयार करेंगे। तो अभी हम हमें ज़रूरत पड़ेगा ब्रेड क्रम्स को, तो इसे हम लग साइड में हम मिक्सी का जार में रखते जाएंगे। चलिए सारे ऐसे ही बनाकर हम रख लिए हैं। अब क्या करेंगे, एक बॉल लिए हैं यानी कि मिक्सिंग बॉल लिए हैं। अब इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच भरकर मैदा। आप चाहें तो अरारोट या कॉर्नफ्लोर भी ले सकते हैं या तो आटे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम दो बड़े चम्मच मैदा लिए हैं और इसे थोड़े थोड़े पानी डालकर पहले गाढ़ी सी पेस्ट बनाना है ताकि गुठलियाँ वगैरह ना पड़े। तो इस तरह से गाढ़े हम बना लिए। तो अब इसमें पानी ज़रूरत के हिसाब से डालकर हम इसे पतली सी स्लरी बनाएंगे, यानी बिल्कुल पतली नहीं, बस इस तरह से देख सकते हैं हमारा स्लरी बन गया है। इसी तरह से ज़्यादा पतला भी नहीं, ज़्यादा थिक भी नहीं। तो चलिए उसे भी साइड में रख देते हैं। अब हमारा जो ब्रेड हम काट कर रखे थे वो ले लिए हैं। अब हमारा ये मसाला आलू का भी ठंडा हो चुका है। तो अब क्या करेंगे, एक स्लाइस लेंगे और इस तरह से इस पर बढ़िया से रख लेंगे। मसाले में कंजूसी मत कीजिएगा, बढ़िया से भर भर कर डालिएगा। जितने मसाला डालिएगा उतना ही हमारा ये टेस्टी चटपटा बनकर तैयार होगा। तो चलिए इस तरह से रख लिए हैं। ऊपर से एक ब्रेड स्लाइस इस तरह से रख लेंगे। देखिए देखने में ही कितना मस्त लग रहा है फ्रेंड्स, खाने में बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। एक बार ट्राई कीजिएगा और बनाना भी इजी है। आप देख सकते हैं कितना फटाफट से बन गया है और बिल्कुल भी आसानी तरीके से बनता है। तो चलिए सारे को हम इसी तरह से हम बनाकर तैयार कर लिए हैं। आप देख सकते हैं, देखिए हम मसाले में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं किए हैं, पूरे भर भर कर डाले हैं ताकि हमारा ये नाश्ता बढ़िया बने। तो चलिए अब ले लेंगे घोल और ये ब्रेड क्रम्स जो हमने एजेस साइड वाला बचा था ना उसी से हमने बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब एक पीस लेंगे, ये देखिए इस तरह से पहले गोल गोल घुमाकर और बीच से इस तरह से डिप कर लेंगे घोल में और उसके बाद ब्रेड क्रम्ब से कोट कर लेंगे बढ़िया से हर तरफ। इस तरह से देखिए इसी तरह से हमें करना है, बिल्कुल चक्के के तरह घुमा घुमा कर हमें हर तरफ कोटिंग करना है ताकि बढ़िया से इसका क्रंच टेस्ट आए। तो चलिए इसी तरह से देखिए एक बना लिए हैं।
और इसी तरह से फिर देखिए बीस बस ऐसे ही हमें प्रोसेस अपनाना है। देखिए बहुत ही इजीली ये बन जाता है। और इसी तरह से सारे हम बनाकर तैयार कर लिए हैं। इधर हमारा कढ़ाई में तेल भी गर्म हो रहा है, तो चलिए फ्राई करते हैं। तो तेल हमारा बढ़िया गर्म होना चाहिए, बिल्कुल लो पर नहीं, हाई पर डालिए और हल्का थोड़ी देर के लिए हाई पर रखिए। उसके बाद मीडियम टू हाई कीजिएगा, लो फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं फ्राई कीजिएगा वरना ऑयली हो जाएगा। ब्रेड फ्राई होने में टाइम नहीं लगता है। अगर मीडियम टू लो फ्लेम पर कर दीजिएगा तो ऑयली हो जाएगा। इसे मीडियम टू हाई पर रखना है। और देखिए बहुत ही जल्दी हमारा एक तरफ से सिक गया है, तो इसे हम पलट लेंगे। आप चाहे तो इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन हम डीप फ्राई कर रहे हैं। आप चाहे तो कम तेल में भी पैन में डालकर इसे फ्राई कर सकते हैं। तो इस तरह से डीप फ्राई करने से क्या होता है, जो साइड में जो भी है वो भी बढ़िया से फ्राई हो जाता है। और डीप फ्राई शैलो फ्राई में बगल में हमारा थोड़ा नहीं फ्राई होता है, इसलिए हम डीप फ्राई कर रहे हैं। लेकिन आप चाहे तो कम ऑयल का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। तो बस इसी तरह से हम उलटते पुलटते हुए देखिए ये कितना प्यारा सा कलर आया है, देखकर ही मुंह में पानी आ रहा है। और मसाला भी हमारा बहुत ही ज़बरदस्त था। तो ये बहुत ही चटपटा सा हमारा recipe बनकर तैयार हो गया है। देखिए अब इस तरह से हम एक्स्ट्रा तेल निकालते हुए हम इसे प्लेट में रख लेंगे। तो आज का recipe कैसा लग रहा है फ्रेंड्स, अगर थोड़ा भी अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड्स। और कमेंट्स बॉक्स में प्यारा सा कमेंट ज़रूर से कीजिएगा ताकि हमें भी पता चले कि हमारा ये recipe हमारे फैमिली मेम्बर्स को कैसा लग रहा है। तो कीजिएगा ज़रूर फ्रेंड्स, हमें ग्रो कीजिए, आगे बढ़ाइए, हमारा मदद कीजिए फ्रेंड। तो चलिए ऐसे ही सारे बचे हुए हम फ्राई कर लिए हैं। चलिए अब सर्व करते हैं। तो देखिए देख कर ही कितना मस्त लग रहा है, बहुत ही टेस्टी सा और बहुत ही चटपटा सा ये बारिश के हमारा पकौड़ियाँ तैयार हो गया है नाश्ता। तो चलिए इसे हम टमाटो केचप के साथ सर्व किए हैं। आप चाहे तो हरी चटनी या कोई सा भी या ऐसे भी इसे ले सकते हैं। बहुत ही चटपटा है, बहुत ही क्रंची करारी बनकर तैयार हुआ है। तो कैसा लगा है, अगर अच्छा लग रहा है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस बारिश के मौसम में इसे एंजॉय कर सकें। अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर इस इंस्टाग्राम और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो ज़रूर से कीजिएगा। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए हमारा कितना अच्छा कितना मस्त क्रंची करारे बारिश का नाश्ता तैयार हो गया है बनकर। एंजॉय कीजिए और अपना राय हमें साझा ज़रूर से कीजिएगा कि कैसा लगा है। ऐसे ही नए नए recipe देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें ताकि हम ऐसे ही आप लोगों के लिए नए नए recipe लाते रहें, आप इंजॉय करते रहें। तो चलिए इंजॉय कीजिए, फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में। तब तक के लिए थैंक यू.